जिंदगी दो दिन की है, एक दिन आपके हक में और एक दिन आपके खिलाफ। जिस दिन हक में हो गुरूर मत करना और जिस दिन खिलाफ हो थोड़ा सा सब्र जरूर करना। गलत लोग तो सबकी जिंदगी में आते हैं, लेकिन ये लोग हमेशा सही सबक देकर के जाते हैं। गीता में स्पष्ट लिखा हुआ है, निराश मत होना, कमजोर आपका वक्त है, आप नहीं। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल December 2021 के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड Tula rashi के लिए है और यह राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। December 2021 में चार ग्रह राशि बदलेंगे, उसमें दो ग्रह ऐसे हैं बुध और शुक्र, जो दो बार राशि बदलेंगे। हर मासिक राशिफल के विशेष एपिसोड में बहुत सारे सेगमेंट पर, बहुत सारे सेक्टर्स पर हम विश्लेषण करते हैं, जिसमें सबसे पहला सेक्टर आपकी इनकम और आपका इन्वेस्टमेंट, आपके परिवार का सुख, शिक्षा और संतान का सुख, स्वास्थ्य और शत्रुओं के बारे में, दाम्पत्य सुख, गृह सुख और साथ ही साथ उन लोगों के बारे में भी जिनकी कोई फ्रेंडशिप चल रही है या जो रिलेशनशिप में है। और फिर विशेष रूप से मैं आपको बतलाऊंगा आपके बिजनेस, आपके कैरियर, आपकी जॉब या प्रोफेशन के बारे में। और अंत में मैं आपको बतलाऊंगा December 2021 के उपाय जिससे आप इस राशिफल को अपने लिए पॉजिटिव बना सकते हैं या नेगेटिविटी से राहत प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए आरंभ करते हैं आप Tula rashi के लिए मासिक राशिफल December 2021। और सबसे पहले मैं आपको बतला रहा हूं आपकी इनकम और आपके इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक प्रॉफिट का, गेन का, सक्सेस का सवाल है, राशि से इलेवेंथ हाउस से इसका विचार किया जाता है। इस भाव का स्वामी ग्रह सूर्य है जो राशि से सेकंड हाउस में विराजमान है। इस भाव पर बृहस्पति की सुखद दृष्टि है। तो ऐसी स्थिति में December 2021 में आप स्टाइल से, आप डोमिनेटिंग से, आप दबाव से, प्रेशर से पैसा कमाएंगे, लेकिन कमाएंगे, क्योंकि ये स्थिति आपके लिए बहुत ज़्यादा बलवान स्थिति में है, सुखद स्थिति में। चाहे शनि का ढैया चल रहा है, शनि का ढैया आपको पारिवारिक सुखों में परेशान कर सकता है, आपको स्ट्रेस दे सकता है, लेकिन आपके फाइनेंशियल गेन को, सक्सेस को, एप्रिसिएशन को नहीं रोक पाएगा। तो December 2021 आपके लिए बेहतरीन बना हुआ है, सुखद बना हुआ है, इसका फायदा आपको उठाना चाहिए। तो December 2021 में जो गवर्नमेंट सेक्टर के लोग हैं या जो गवर्नमेंट सप्लाई वाला काम करते हैं, अनाज का काम करते हैं, गोल्ड का काम करते हैं, उन लोगों के लिए स्थितियां ज़्यादा पॉजिटिव है। तो साथ ही साथ वो लोग जो एजुकेशन सेक्टर में हैं, अपने स्कूल कॉलेज चलाते हैं, ऑनलाइन क्लासेज चलाते हैं या फिर कोई एनजीओ चलाते हैं, समाज कल्याण से संबंधित कामकाज करते हैं, राजनीति के क्षेत्र में है, उन सभी लोगों के लिए, तो बेकरी और कन्फेक्शनरी का काम करने वाले लोगों के लिए, फाइनेंस फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करने वाले, गिरवी का काम करने वाले लोगों के लिए December 2021 बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। और फिर आने वाले समय में 16 December 2021 से और ज़्यादा बेटर, जिसको अनएक्सपेक्टेड गेन बोल सकते हैं, वो स्थिति के दर्शन आपको होने वाले हैं।
इसलिए कमर कस लीजिए, जो आपने नहीं सोचा है उतना बेटर रिजल्ट, पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलने वाला है। इसलिए समय काल का आप भरपूर उपयोग करने की कोशिश कीजिएगा, ऐसी मैं सलाह देना चाहता हूँ। फैशन और cosmetic, readymade garment, event and entertainment, media, electronics, gems and jewellery, artificial jewellery, श्रृंगार प्रसाधन से संबंधित कोई भी कामकाज करने वाले, चाहे वो सैलून चलाते हैं, चाहे ब्यूटी पार्लर चलाते हैं, चाहे एंटीक और हैंडीक्राफ्ट का काम करते हैं, आपके लिए लाभ की संभावनाएं बहुत शानदार बनी हुई है, संभावनाएं जबरदस्त है। उसका दोहन करने की कोशिश कीजिएगा, उसका यूज करने की कोशिश कीजिएगा। आइए अब बात करें इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट का विचार किया जाता है। इस भाव का अधिपति है मंगल और वो स्वग्रही है। ऐसी स्थिति में December 2021 में आप में से जो भी लोग जमीन जायदाद पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो बेहतरीन स्थिति है। आप टेलीकॉम सेक्टर पर, हाउसिंग सोसाइटी पर, बिल्डिंग मटेरियल का जो कंपनियां काम करती है उस पर बात कर सकते हैं, उस पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कॉपर पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, गोल्ड पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या जो मार्केटिंग कंपनी वाले, कंसल्टेंसी कंपनी वाले, लाइजनिंग कंपनी वाले जो शेयर्स मिल जाए उसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल गुड्स जो कंपनियां बनाती है उस स्क्रिप्ट पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो आपके लिए स्थितियां बहुत ब्राइट बनी हुई है इस इन्वेस्टमेंट में, सेक्टर में, उसका आपको फायदा उठाना चाहिए। ये स्थितियां आपके लिए बहुत बेहतरीन है, चाहे आप कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करें और चाहे आप स्क्रिप्ट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करें। और जो फिजिकली जमीन जायदाद का जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए भी स्थितियां बहुत सुखद है। आइए अब बात करें परिवार के सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से परिवार के सुख के बारे में विचार किया जाता है और इस भाव का स्वामी ग्रह है शनि। December 2021 में आप अपने परिवार की सुरक्षा के लिए, परिवार की रक्षा के लिए, परिवार के भले के लिए विरोधियों के सामने खड़े हो जाएंगे। एक प्रकार से प्रोटेस्ट करेंगे या अपने सदस्यों की, घर के सदस्यों की रक्षा करेंगे। चाहे शनि का ढैया चल रहा है उसके बावजूद भी आप अपने परिवार के लिए रक्षक बन जाएंगे, उनकी सुरक्षा भी करेंगे और उनके भले के लिए एक्सपेंसेस भी करेंगे, खर्च भी करेंगे। बेहतरीन प्लानिंग के साथ में अपने परिवार वालों को आगे बढ़ाएंगे। जिस भाव में शनि होता है उस भाव का हमेशा भला करता है, उस भाव की रक्षा करता है। तो ये सुख भाव है, जमीन जायदाद का भाव है। जमीन जायदाद से संबंधित कोई भी विवाद होंगे आप उस विवाद के लिए एक प्रकार से प्रोटेक्शन ले लेंगे। वकीलों की सहायता हो या अपने सोर्सेज इस्तेमाल करें, सर्कल इस्तेमाल करें, उस जमीन जायदाद को, उस प्रॉपर्टी को बचाने के लिए, अपनी घरेलू संपत्ति को बचाने के लिए आप बहुत मेहनत करेंगे। ये समयकाल आपको चाहे स्ट्रगल दे, चाहे हैरेस करे, लेकिन आप सफल होने वाले हैं। आपके लिए बेहतरीन समय काल है ये परिवार की रक्षा के लिए। लेकिन आपको उसका सहयोग, उसका फायदा, उसका यश मिलेगा या नहीं मिलेगा ये दूसरी बात है। उसके लिए आप सोच विचार नहीं करें, क्योंकि शनि की साढ़े साती या शनि के ढैया में अपनों से यश नहीं मिलता है। जिस दिन उनका काम खत्म हो जाएगा, आप कौन मैं कौन, वो स्थिति आ जाएगी। लेकिन है तो हमारा परिवार ही है, हमारे घर के ही सदस्य और हमारी अपनी प्रॉपर्टी है, उनके लिए हम फाइट नहीं करेंगे तो किसके लिए फाइट करेंगे। आइए अब बात करें शिक्षा के बारे में, संतान सुख के बारे में। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है, विश्लेषण किया जाता है। इस भाव का अधिपति शनि है। एक त्रिकोण का अधिपति जब केंद्र में होता है उस सिचुएशन को राजयोग बोलते हैं। और यहाँ तो शनि स्वग्रही है, केंद्र में पंच महापुरुष में से एक योग शश योग का निर्माण कर रहा है। ऐसी स्थिति में बहुत बलवान स्थिति है। राशि से फिफ्थ हाउस में बृहस्पति का विराजमान होना, मंगल की दृष्टि होना, ये सारी स्थितियां यहाँ पर टेक्निकल एजुकेशन लेने वाले विद्यार्थियों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए बहुत फायदेमंद है। आप में से जो भी मेडिकल या नॉन मेडिकल उसकी एजुकेशन ले रहे हैं, ये समय काल उनको सपोर्ट करता है। आप में से जो फाइनेंस की स्टडीज कर रहे हैं, लिटरेचर की स्टडीज कर रहे हैं, ग्रामर के स्टडीज कर रहे हैं, और या फिर वो लोग जो स्पिरिचुअल साइंस से संबंधित स्टडीज कर रहे हैं, आध्यात्मिक ज्ञान की तरफ आगे बढ़ने के लिए अपने आप को अपग्रेड कर रहे हैं, उनके लिए भी ये समय काल बेहतरीन है। तो एग्रीकल्चर की स्टडी, कंप्यूटर साइंस की study, civil service civil services के साथ साथ में सिविल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट्स, उनके लिए भी ये स्थितियां सुखद है, या ये बोल सकते हैं आपके लिए सपोर्टिव है। तो जो टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं, चाहे मैकेनिकल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग या और कोई इंजीनियरिंग हो सकती है जिसमें साइंस और टेक्नोलॉजी वाली बात आती है, उसमें ये समयकाल आपके लिए बेहतरीन है, सपोर्टिव है, इसका फायदा आपको उठाना चाहिए। अब बात करते हैं संतान सुख की। संतान का कारक ही बृहस्पति होता है और संतान सुख का अधिपति शनि है, तो सारी ग्रह स्थितियां सपोर्टिव है। तो ऐसी स्थिति में संतान आपको जोश खरोश के साथ में, या ये बोल सकते हैं कि संतान जो मेहनत कर रही है अपने आप को डेवलप करने के लिए, उसमें आपको संतोष मिलेगा, प्रसन्नता मिलेगी और उनकी सफलता से आप भी गौरवान्वित होंगे। और आपकी जो संतान टेक्निकल एफर्ट में आगे बढ़ रही है, चाहे वो बिजनेस करना चाहती है, चाहे वो जॉब ढूंढ रही है, उस संबंध में उनको सफलता मिलने वाली है। ये समय काल उनके लिए बेहतरीन है। तो जो पेरेंट्स अपनी संतान के विवाह के लिए चिंतित हैं, उनके लिए भी समय काल बेटर है। विवाह निश्चित हो सकता है, रिश्ता फाइनल होने की स्थिति आ सकती है, आपके कंसेप्ट क्लियर हो सकते हैं, विजन क्लियर हो सकता है, जीवन साथी कौन होने वाला अपनी संतान के लिए, वो स्थितियां क्लियर हो सकती है। तो आप बातचीत को आगे बढ़ा सकते हैं। संतान के संतान की बात भी यहाँ पर कर सकते हैं। जिन पेरेंट्स की संतान इतनी बड़ी है कि उनकी संतान के योग है, तो इस समय काल में वो खुशखबरी भी मिल सकती है। तो सब मिला करके ये समय काल 20 नवंबर से लगा करके आने वाली 13 अप्रैल 2022 तक आपके लिए बहुत पॉजिटिव है। और जो अपने परिवार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, संतान के बारे में प्लान करना चाहते हैं, सोच रहे हैं, उनके लिए टाइम पीरियड बहुत सही है, तो आप प्लानिंग कर सकते हैं। और जो मेडिकल ट्रीटमेंट के थ्रू संतान चाहते हैं, उनके लिए भी मैंने समय बता दिया है, 13 अप्रैल 2022 तक वो चाहे तो मेडिकल ट्रीटमेंट के थ्रू भी कंसीव कर सकते हैं। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं की, विरोधियों की। राशि से सिक्स्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। इस भाव का अधिपति है बृहस्पति, जो कि राशि से फिफ्थ हाउस में बहुत शुभ माने जाते हैं। और इस भाव पर शनि की तीसरी दृष्टि है।
ऐसी स्थिति में आप रोगों से भी सुरक्षित हैं और साथ ही साथ शत्रुओं से भी सुरक्षित हैं, क्योंकि शनि जिस भाव पर दृष्टिपात करता है उस सुख को जला देता है। तो यहां से कौन सा सुख मिलेगा आपको? यहां से आपको कर्ज, रोग, कंपटीशन, वाद विवाद, कोई कोई कोर्ट कचहरी, अभाव, सेक्रीफाइस, ये सब चीजें मिलेगी। तो शनि यदि उन सब स्थितियों को जला देगा तो जो पीछे बचेगा वो सब पॉजिटिविटी ही बचेगी, या आपके लिए अनुकूलता ही बचेगी, स्ट्रेंथ ही बचेगा। जिसके पास कर्ज नहीं है वो स्थिति बहुत अच्छी है, सुखद है। लेकिन फिर भी सिक्स हाउस का लॉर्ड बृहस्पति है, इसलिए लिए पेट से संबंधित रोगों से, कमजोर इम्यूनल सिस्टम जिसका है, जो डायबिटिक है और जिनको डाइजेशन सिस्टम वीक है, उन लोगों को ज़्यादा देखभाल करनी चाहिए, ज़्यादा सावधान रहना चाहिए। शत्रुओं की बात करें तो आप में से जो भी लोग बैंकिंग सेक्टर में काम करते हैं वो कोई न कोई साजिश का शिकार बन सकते हैं, या फाइनेंशियल लेन देन में, और या फिर ये बोल सकते हैं पारिवारिक रिश्तों में जो खटास है, उन लोगों से ज़्यादा सावधान रहें, वो आपके लिए खतरे का बायस बन सकते हैं। आइए अब बात करें दाम्पत्य सुख की, गृहस्थ सुख की, साथ ही साथ उन लोगों की भी जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है या जो रिलेशनशिप में। लेकिन सबसे पहले बात हम करेंगे दाम्पत्य सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विचार किया जाता है। इस भाव का अधिपति मंगल है जो कि स्वग्रही है। तो ऐसी स्थिति में December 2021 में, क्योंकि स्पेशली जो मंगल है वो 16 जनवरी तक वृश्चिक राशि में ही रहेंगे, ये स्थिति बहुत सुखद है। एक प्रकार से ऊर्जा, जोश, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, उमंग आपको देखने को मिलेगी, और जो सोच विचार है आपका, इमोशंस है, वो सब कुछ डेवलप होंगे और सब कुछ इमोशंस में संतुष्टि मिलेगी। एक प्रकार से मीठी नोकझोंक देखने को मिलेगी। और जब सुख मिलते हैं तो सारी चीजें बेहतर नजर आती है। और जब सुख नहीं है, जब किसी से कटुता है, वाद विवाद है, तो उसकी हर अच्छी चीज भी आपको खराब लगने लगती है, उसकी कई बात, हर चीज आपको चुभने लगती है। और यहाँ इसका उल्टा है, हर चीज आपको सुखद लगेगी क्योंकि ये समय आपके लिए बेटर है, बहुत ही सामंजस्य बैठने वाला है, उमंग जोश बरकरार रहने वाला है। सब मिलाकर के दिसंबर आपके लिए एक प्रकार से यादगार समय बनने वाला है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनके कोई न कोई गहरी फ्रेंडशिप है या प्रेम प्रसंगों के लिए राशि से फिफ्थ हाउस से विचार किया जाता है। फिफ्थ हाउस का अधिपति शनि है जो कि राजयोग में स्थित है या पंच महापुरुष में से एक योग शश योग बना रहा है, पॉजिटिव स्थिति है। सप्तम भाव का अधिपति मंगल पॉजिटिव है। शुक्र की बात करें, शुक्र पॉजिटिव है। तो यहाँ पर सब मिलाकर के स्थितियां आपके लिए 100% बेटर बनी हुई है। तो ऐसी स्थिति में वो लोग जो काफ़ी लंबे समय से रिलेशनशिप में हैं, वो यहाँ पर सीरियस होकर के एक प्रकार से फैसला करके अपने पेरेंट्स से मिल सकते हैं या शादी के बाद में, शादी के बारे में सोच करके एक कदम आगे बढ़ा सकते हैं। ये स्थितियां आपके लिए बहुत ही बेटर बनी हुई है, सुखद बनी हुई है। यहाँ पर निर्णय लेने की स्थिति आने वाली है और जो लोग नए नए ही फ्रेंड्स बने हुए हैं वो लोग भी एक दूसरे को समझने के लिए सीरियस होंगे या ये बोल सकते हैं बहुत जल्दी एक दूसरे के प्रति दृष्टिकोण बदलेगा, एक दृष्टिकोण पनपेगा जो कि बहुत पॉजिटिव होगा। जो सिंगल है उनके लिए भी स्थितियां सुखद है, वो भी अकेले नहीं रहने वाले हैं। और जो लोग गहरी फ्रेंडशिप में हैं उनके लिए भी स्थितियां बहुत सौहार्दपूर्ण है।
स्नेह, अपनत्व, प्यार, सामंजस्य, ये सब कुछ आपके नसीब में है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि आप मर्यादा भूल जाएं, ये जरूर ध्यान रखिए, क्योंकि एक छोटी सी गलती संदेह के दायरे में ले आएगी और इस समय एक छोटी सी कंप्लेंट आपका कैरियर, आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है। ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत है। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस की, और इन सभी के लिए राशि से टेंथ हाउस जिम्मेदार होता है। राशि से टेंथ हाउस का अधिपति है चंद्रमा और इस भाव पर राशि से टेंथ हाउस पर शनि की चतुर्दृष्टि है। ऐसी स्थिति में संघर्ष के साथ में उपलब्धि मिलेगी, इजी सक्सेस नहीं मिलेगी। उसके लिए हाथ पांव ज्यादा मारने पड़ेंगे। हो सकता है आपको कई बार ये सोच विचार हो, अनसेटिस्फैक्शन हो, लेकिन वो अनसेटिस्फैक्शन टेम्परेरी होगा, क्योंकि चंद्रमा सबसे फास्ट चलने वाला ग्रह है और शनि सबसे धीरे चलने वाला ग्रह है। तो आपकी सोच विचार, आपकी प्लानिंग, आपकी स्ट्रेटेजी बहुत तेज चलेगी। आपके दिमाग में आइडिया आएंगे और उसके आइडिया को आप एक्टिवेट बहुत फास्ट करेंगे, लेकिन उसका रिजल्ट आपके हाथ में नहीं है। तो ऐसी स्थिति में आपको हो सकता है बहुत बार सोच विचार करना पड़े, मायूसी हो, लेकिन वो टेम्परेरी होगी। ये मैं दो बार बोल चुका हूं। तो ऐसी स्थिति में संघर्ष के साथ में उपलब्धि मिलेगी, ये निश्चित है। ये माह आपको आगे बढ़ाएगा, लेकिन बहुत धीरे गति से। ये माह आपके लिए खाली नहीं जाएगा, ये माह आपके लिए बहुत बेटर है, क्योंकि शनि यहाँ पर पंच महापुरुष में से एक योग शश योग का निर्माण कर रहा है। तो साथ ही साथ आपकी राशि के लिए की प्लेनेट भी है, एक केंद्र और त्रिकोण का मालिक शनि है, और शनि अपनी उच्च राशि को देखता है, शनि अपनी थर्ड राशि से सिक्स्थ हाउस को देखता है और कैरियर को देखता है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर स्थितियां बहुत बेटर है। और आने वाली 8 दिसंबर से शुक्र भी शनि के साथ में आ जाएंगे, तब राशि के अधिपति शुक्र की भी दृष्टि कैरियर पर होगी। तो इन सभी दृष्टियों के कारण, सिचुएशन के कारण December 2021 में आप में से जो भी लोग फैशन और कॉस्मेटिक का काम करते हैं, ब्यूटी पार्लर से संबंधित कामकाज करते हैं, श्रृंगार प्रसाधन से संबंधित कामकाज करते हैं, फैशन डिजाइनिंग का काम करते हैं, बुटीक चलाते हैं, ड्रेस डिजाइनिंग करते हैं, और या फिर ये बोल सकते हैं इंटीरियर से संबंधित कामकाज करते हैं, आपके लिए स्थितियां बहुत बेटर बनी हुई है, बहुत ही सुंदर बनी हुई है। उसका फायदा आप उठा सकते हैं। जो लोग टूर्स एंड ट्रैवलिंग या टूरिज्म से संबंधित कामकाज करते हैं, लिक्विड का काम करते हैं, शो बिजनेस का काम करते हैं, या ये बोल सकते परफ्यूम का काम करते हैं, उनके लिए भी स्थितियां बहुत शानदार बनी हुई है। इसके अलावा 50-50% मान सकते हैं आप metal, medicine, chemical, petroleum product, automobile sector, spare part, transport, service providing sector, logistic, manufacturing sector, इन सभी में काम करने वाले लोग कुछ बाधाओं के साथ में आगे बढ़ेंगे, लेकिन आगे बढ़ेंगे। आइए अब बात करें उपायों की December 2021 के। वो उपाय जो आपके इस राशिफल को बेहतर बना सकते हैं, नेगेटिविटी में से आपकी राहत दे सकते हैं। तो उसमें एक ही उपाय करने की आवश्यकता है, वो है शनि की। शनि बलवान है, लेकिन राशि से फोर्थ हाउस में शनि का ढैया बोला जाता है इसको। ऐसी स्थिति में शनि के जितने उपाय करेंगे वो आपके परिवार के सुख के लिए मेंटली आपको रिलैक्स भी करेंगे और एजुकेशन में भी सपोर्ट करेंगे। तो ऐसी स्थिति में शनि के लिए रोजाना शनि स्तोत्र का पाठ, हनुमान जी की पूजा आराधना, आसपास कोई भी पीपल का पेड़ है, वहाँ शनिवार को सूर्यास्त से पहले पहले आपको तेल का दीपक जलाना है और वहाँ पे पाँच दस मिनट का अगर समय दे सकते हैं तो वहीं पर बैठ करके शनि मंत्र का जाप करना है। हर शनिवार को आपको काले रंग की वस्तुओं का दान देना है, चाहे काले उड़द हो सकते हैं, काले तिल हो सकते हैं, काला जूता, काली छतरी, काला कंबल, काला कपड़ा, लोहे की कोई भी वस्तु जो आपके लिए दान हो, सामने वाले की जरूरतमंद की चीज़ बन सके। और सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है खाने पीने की चीज़ देना। चाहे आप चने की सब्जी बना दें, काले चने की सब्जी बना दें या बैंगन की सब्जी बना दें, साथ में पूरी पका दें तेल में, और वो पैकेट बना करके जो भी अपंग है, जो दिव्यांग है उनको या जो ज़रूरतमंद है उनको आप खाने का सामान भेंट कर सकते हैं। ये आपकी ज़रूरत पूरी करेगा और आपको राहत भी देगा। इसके अलावा मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको अपनी राशि का भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट हमेशा पहनना चाहिए, जिससे आपके शरीर का सुख, बुद्धि बल का सुख या संतान का सुख, आपके कैरियर का सुख और भाग्य का सुख मिल सके। तो आपके जीवन का सुख के लिए हीरा जिम्मेदार होता है, आपके कैरियर के लिए, संतान सुख के लिए, बुद्धि बल के लिए शनि अर्थात नीलम जिम्मेदार होता है और आपके लक के लिए, भाग्य के लिए बुध पन्ना जिम्मेदार होता है। तो हीरा, पन्ना, नीलम इसका उपरत्न, क्योंकि ये ओरिजिनल रत्न तो बहुत महंगे होंगे, तो उपरत्न बीसा यंत्र के साथ में जड़वा करके एक ही पैंडल पहनेंगे, उसे भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहा जाएगा। और जो व्यवसायी हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जिनकी एक डीली हजारों करोड़ों की होती है, उन लोगों के लिए अपनी राशि का लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट धारण करना चाहिए। वे योग या वे ग्रह जो धन योग बनाते हैं आपकी राशि के लिए, उन योगों को बलवान किया जा सके, क्योंकि रत्नों में स्ट्रेंथ होती है, वो आपको कॉस्मिक रेज आपकी बॉडी में पास ऑन करते हैं एनवायरनमेंट से लेकर के। और सही रत्न पहनने से जिंदगी में विकास होता है और गलत रत्न पहनने से आपको नेगेटिव स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। सिर्फ इस एक सेंटेंस पे मैंने आपके लिए पूरी किताब लिखी है, रत्न अमृत भी और जहर भी। कौन सा रत्न आपको शुभ होगा और कौन सा रत्न आपके लिए जहर के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये मेडिकल साइंस की तरह काम करता है। तो ऐसी स्थिति में जब भी आपको जिज्ञासा हो भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट के बारे में या लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट के बारे में, आप इस स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आपकी जो भी जिज्ञासा होगी उसका समाधान किया जाएगा। आइए अब बात करते हैं आने वाले मकर संक्रांति के पर्व की, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। आइए अब बात करते हैं मकर संक्रांति पर्व के बारे में, जो कि आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्या आपके अपने पिता से वैचारिक मतभेद हैं? क्या आप कर्ज से परेशान हैं? क्या आप तेजस्विता, ऐश्वर्य, आरोग्य और लक्ष्मी प्राप्ति चाहते हैं? क्या आप मैनेजमेंट स्किल में इंप्रूवमेंट चाहते हैं, प्रमोशन चाहते हैं या अधिकारों में वृद्धि चाहते हैं? क्या आप शनि की साढ़ेसाती या शनि के ढैया के प्रभाव में हैं? यदि हाँ, तो इस मकर संक्रांति पर आप इस मकर संक्रांति कलश का प्रयोग जरूर करें, क्योंकि भारतीय संस्कृति में सूर्य को मनुष्य की आत्मा का कारक माना गया है। मकर राशि का स्वामी शनि सूर्य पुत्र भी है, परंतु पिता पुत्र में शत्रुता है। इस दिन तिल का दान विशेष महत्व रखता है और इस दिन से ही उत्तरायण भी आरंभ होता है। सूर्य कालचक्र निर्माता है। सूर्य से ही तेजस्विता, ऐश्वर्य, आरोग्य और लक्ष्मी की प्राप्ति संभव होती है। मकर संक्रांति के दिन मकर संक्रांति कलश में प्रदान की गई सामग्री से पूजा करने पर कर्ज से राहत मिल सकती है।
शत्रु समन के लिए, वैचारिक मतभेद को समाप्त करने के लिए मकर संक्रांति को उपाय करने के लिए श्रेष्ठ पर्व माना गया है। सामान्यतः हर पिता पुत्र के बीच में वैचारिक मतभेद रहता ही है। जब सूर्य और शनि पिता पुत्र होते हुए भी प्रबल शत्रु है, चंद्रमा और बुध पिता पुत्र होते हुए भी प्रबल शत्रु है, तो हम तो सांसारिक जीव है। यह मतभेद हमारे अपने पिता से थे और अपने पिता के उनके पिताजी से रहे होंगे और हमारे आने वाली संतान से होंगे, लेकिन ये मतभेद हर परिवार में कलह का कारण बन जाते हैं और इन झगड़ों में सबसे ज्यादा स्थिति खराब होती है वह है घर की स्त्रियों की। न तो पति को समझा सकती है न संतान को। मकर संक्रांति कलश का प्रयोग दिन में कभी भी कर सकते हैं, क्योंकि सूर्य इस दिन मकर राशि में प्रवेश करते हैं, इसलिए इस दिन दान पुण्य इसका विशेष महत्व माना जाता है और इस दिन पूजा पाठ का भी विशेष महत्व है। मकर राशि का स्वामी शनि है, यानी सूर्य शनि के घर आते हैं। इस समय किए गए उपाय विशेष प्रभावशाली रहते हैं। तो मकर संक्रांति कलश के बारे में अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क कर सकते हैं, घर बैठे ये कलश प्राप्त कर सकते हैं। इस एपिसोड को यहीं समाप्त करते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, भगवान सूर्य नारायण आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।